खबर चंडिकर से हैं आपको बता दें संजीव कोशल को मिल सकती है एहम जिम्मदारी ये बड़ी जानकारी इस वक्ति की सामने आई है हपी जीसील के चेयर्मेन बन सकती है संजीव कोशल सरकार जल्द जारी कर सकती है नियुक्ति के आदेश हरियाना के पूर्व मुख्य सचिव है संजीव कोशल ये बड़ी जानकारी इस वक्ति आपको दे रहे हैं संजीव कोशल को मिल सकती है एहम जिम्मदारी हपी जीसील के चेयर्मेन बन सकती है संजीव कोशल सरकार इसके लिए नियुक्ति के आदेश जो है वो जल्द जारी कर सकती है हरियाना के पूर्व मुख्य सचिव है संजीव कोशल जिनको एहम जिम्मदारी सौपी ज़ा सकती है विशेश संवदतर रवी काली रमन मेरे साथ एक बार फिर जुड़ गए है रवी और क्या अपडेट इस खबर पर और क्या एहम जानकारी इससे जुड़ी आपके पास संजीव कोशल को जल्ड नियुक्ति जो है वो मिल सकती है बड़ी इम्मेदारी जो है उपर देश सकार देश सकती है संजीव कोशल को जल्ड नियुक्ति के आपड़ेश जल्ड हिजारी जो हो हरियाना सकार की तरफ से इस जा सकते है संजीव कोशल को हर्याना पावर जेनरेशन कॉर्परोशन लिमिट यानि की HPGCL का चेर्मेन ने उप्टिया जा सकता है और साली में संजीव कोशल जो है वो टीप सेक्टरी के पक्ट से रिटायर हुए थे और उसके बाद रिटायर्मेंट के बाद एक बड़ी जिम्मेदारी प्रदेश सरकारों को सौपनी जानी है और जिस तरह से बड़ी जिम्मेदारी कहा है दायुत वो बढ़ जाते हैं रवी क्योंकि बहुत एहम ये जिम्मेदारी है है एच्पी जी सील का अगर चेर्मेन उन्हें बनाया जाता है तो बिल्कुल देखिए एक बड़ी जिम्मेदारी इसको कह सकते हैं और संजीव कोशाल एक अच्छे मुक्रत जिब के तौर पर एक अच्छे आईस के तोर पर प्रदेश सरकार में काम किया है उन्ता अनुगाव भी एक पर देश सरकार के अच्छा माने वाला है इसलिए उनको एक बड़ी जिम्मेदारी के तौर पर आप देखा जा रहा है एसपी जीचेल का चेर्में का पद उनको दिया जा तकता है ताकि वो अपनी सेवाई कार्पोर्शन में अच्छी तरीके से देश सकेंजी रवी शुक्री आपका जानकारी देने के लिए तो संजीव कोशल को ये एहम जिम्मेदारी मिल सकती है जल्दी जिम्मेदारी मिल सकती है ऐसी जानकारी जो है सामने आ रही है